आज की वीडियो में हम एक ऐसी मूवी को एक्स्प्लेइन करेंगे जिसमें कुछ लोग एक रहसे में घर में फज जाते हैं तो क्या ये लोग इस घर से बाहर निकल पाएंगे? ये आपको वीडियो में आगे पता चलेगा मूवी का नाम No Escape Room है अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती है तो लाइक करके हमार को मोटिवेट करिए अगर हमारी वीडियोस में कुछ भी गलती है तो प्लीज कमेंट करके बताएए ताकि हम उस गलती को सुदार सके कहानी की शुरुवात कैरिन और उसके फादर को दिखाते हुए होती है जो की अपनी कार से कहीं जा रहे है तब ही अचानक से उनकी कार खराब हो जाती है केरिन के फादर का नम माइकल है माइकल उसे गाड़ी से कपड़ा निकालने को बोलता है और जैसे ही केरिन गाड़ी से कपड़ा निकालती है उसका एक्सिडेंट होते होते बच जाता है क्यूंकि उसने कान पर हेड़फोंस लगा रखे थे काफी डुणने पर उन्हें एक गराज मिल जाता है लेकिन उनकी कार को सही होने में अभी टाइम लगेगा तो वो दोनों लंच करने के लिए रेस्टोरेंट में आ जाते हैं वहाँ वो दोनों आपस में बात करी ही रहे होते हैं इतने में माइकल की नजर पास में रखे अख़वार पर जाती है जिसमें एक बेदी रहसे में गेम के बारे में लिखा हुआ था इसके एप रूम तबी उनके पास उस रेस्टोरेंट की वेटरस आती है जिसका नाम बैटसी है माइकल बैटसी से गेम के बारे में पूशता है तो बैटसी उसे बताती है ये गेम काफी ज़्यादा खतरनाक है और जिन जिन लोगों ने गेम खेली है वो कभी भी वापस लोड़ कर नहीं आ पाए ये सुनकर कैरिन और माइकल काफी ज़्यादा परिशान हो जाते हैं तबी बैट सी उन्हें बोलती है मैं मजाग कर रही थी ये एक काफी अच्छी गेम है और तुम दोनों को इस गेम में पार्टिस्पेट जरूर करना चाहिए इतना सुनते ही उन दोनों की excitement काफी बढ़ चुकी थी और वो दोनों उस गर पर आ जाते हैं वो दोनों दरवाजे पर नोग करते हैं और दरवाजा अपने आप खुल जाता है देखने में घर काफी ज़्यादा पुराना लग रहा था उन दोनों का ऐसा लग राता कि इस घर में उनके लावा कोई भी नहीं है लेकिन तभी जोसी नाम की coordinator आ जाती है और उन दोनों को एक रूब में ले जाती है वहाँ उनकी मुलाका तीन और पाटिस्पेंट से होती है जिनका नाम Melanie, Tyler और Andrew है Melanie और Tyler कपल तो है लेकिन उनका nature एक दूसरे से काफी अलग है Melanie एक supportive और risk-taking personality है दूसरी और Tyler एक डरपो किसम का इंसान है Tyler इन जैसी गेम से दूर रहना पसंद करता है लेकिन आज Melanie का जनम दिन है इसलिए वो ये गेम खिलने के लिए आया है अब जोसी एक drink लेकर आती है जिसमें से काफी जादा धूआ निकल रहा था अगर कभी कोई विक्ति आपको ऐसी drink ओफर करें तो क्या आप उसे पीना चाहोगे जोसी उन सब को एक agreement भी sign करने को देती है जिसमें साफ साफ लिका हुआ था इस खेल में जान जाने का खत्रा है और वो सब उस agreement पर sign कर देते है उसके बाद जोसी उन्हें एक वीडियो दिखाती है और साथ ही एक कानी सुनाती है लोग कहते हैं कुछ सालों से इस शेर में काफी जादा हाथ से हो रहे हैं लोग ऐसी ऐसी चीजों को देख रहे हैं जो की बुरे सपने से भी ड्रावनी है डोक्टर्स का कहनाता है इस शेर में कुछ बिमारी फैल रही है लेकिन चर्च का कहनाता है ये सब शैतान की इच्छा से हो रहा है दिन पे दिन गुजरने लगे और जो सब इस शेर में हो रहा है उसका रहसे इसी घर में चुपा हुआ है इस घर में एक पागल सेंटिस रहा करता था जो की इनसानों पर एक्सपेरिमेंट करता था वो आत्मा उसे बात करने का तरीका ढून रहा था गौर्मेंट की तरफ से पांच लोगों को भेजा गया था इस घर में उस पागल को ढूनने के लिए लेकिन इस घर में आत्ते के साथ ही वो पांच लोग ना जाने कहां गायब हो गए उनका कोई भी नाम निशान नहीं मिला आज यहां जो पांच पांच पाटिस्पेट है उनका काम है उन पांच लोगों को ढूंड निकालना और उनके पास सिर्फ एक गंटे का समय है उन लोगों को रूम में कुछ क्लूज मिलेंगे जिसे सॉल्फ करके उन्हें दूसरे रूम के चाबी मिलेगी बस यही गेम है अब यह पांचो गेम्स के रूल तो समझ गए थे लेकिन उन्हें जो वीडियो दिखाया गया था वो काफी ज़्यादा डराबना था इतने में उनका टाइमर शुरू हो जाता है और वो सभी एक रूम में जाकर चाबी डूढने लग जाते है इतने में कैरिन को पुराना म्यूजिक रिकोर्ड मिलता है जिसे प्ले करने के बाद उन्हें एक गाना सुनाई देता है जिसके अंदर रेविन, स्नेक्स के बारे में लाइन्स थी और थोड़ा ध्यान देने पे उन्हें पता चल जाता है कि उनके सामने रखे शोपीस सही ओडर से नहीं टंगे हुए तो वो उन शोपीस को सही ओडर में टांग देते हैं इतने में एक लोकर खुल जाता है और उनी शोपीस को लाइट में देखने से उन्हें एक नंबर मिल जाता है जो की लोकर का कॉंबिनेशन था ये देखकर सबी काफी ज़्यादा खुश थे क्योंकि उन्होंने काफी असानी से लेवल बन को पार कर लिया था दूसरी दरफ टैलर को काफी अजीब अजीव चीजे दिखाई दे रही थी उसे अपने हातों में कीडे गुमते वे नजर आ रहे थे जिसे देखकर वो काफी ज़्यादा घबरा जाता है और पैनिक करने लग जाता है किसी तरह से एंड्रू से समझाता है कि इस घर की लैटनिंग की वज़े से तुमें ऐसा लग रहा है अब ये दूसरे रूम में आ गए है वहाँ पर काफी सारी घड़ियां थी वहाँ पर एक टैलिफोन भी था मेलेनी जैसे ही उस टैलिफोन के रिसीवर को उठाती है उसमें से किसी की आवाज आ रही थी थोड़ा सा गोर से सुनने के बाद मेलेनी को रेलाइज होता है ये उसकी खुद की आवाज है और ये आवाज टैलर से बात करना चाहती थी क्यूंकि टैलर काफी ज़ादा डरा हुआ था तो वो फोन पर बात करने के लिए मना कर देता है तो मैलेनी उसे समझाती है ये सब प्रैंक है अंद ये सब हमें डराने के लिए किया जा रहा है इतना सुनते ही टैलर फोन को रिसीव कर लेता है लेकिन वो आवाज उसे वहाँ से भागने को बुलती है साथ ये टैलर के कान से खून भी निकल रहाता तो टैलर इस गेम को छोड़ कर चला जाता है ये देखकर मैलेनी को काफी जादा गुस्सा आ जाता है वो चारों लोग दोबारा अपनी गेम को शुरू कर देते हैं अचानक कैरिन को दिखाई देता है उस रूम में सारी घड़ी दस बच्च के बारा मिनट पर बंद हो गई है और यही उनका क्लू था दरसल यह एक रेडियो चैनल की फ्रिक्वेंसी थी जैसे ही वो उस रेडियो चैनल को सुनते हैं उसमें से कुछ लैटर्स बोले जा रहे थे जिसे टाइप करने के बाद उन्हें एक संटेंस मिलता है जो की था उन्हें लगता है यह पांच वही पांच लोग है जिने वो ढून रहे हैं इस बार भी केरिन इस पजल को सॉल्ब कर देती है फाइफ लोष्ट फ्रोम मिडनेट का मतलब है बारा बजने में पांच मिनट कम और वो जैसे ही क्लोक के अंदर टाइमिंग चेंज करती है उसे उस क्लोक में से एक की मिल जाती है लेकिन इस रूम में तीन दरवाजे थे और जिस रूम की चावी केरिन को मिली थी वो एक स्टोर रूम टाइप का था जिसमें पुराने कपड़े रखे हुए थे वहाँ केरिन को कुछ हिलते हुए नजर आता है और जैसे ही वो कपड़ा अटाती है वहाँ जोजी थी जिसकी हालत काफी बेकार हो रखी थी किसी ने उसका पेट काट दिया था जोजी उन्हें बताती है वो पागल सेंटिस्ट अभी भी इस घर में है और उसी ने जोजी के साथ ऐसा करा है जोजी उन्हें यह भी बोलती है कि तुम सब जल्दी से मास्टर की ढूंड लो वरना वो सेंटिस तुम सब को ढूंडूंड कर मार डालेगा इतना बोलते ही दरवाजा अपने आप बंद हो जाता है ये सब देखकर वो सारे काफी जादा घबरा जाते है अब उनके पास भार जाने का एक ही रास्ता था जो कि दरवाजे के उपर लगी हुई खिड़की थी लेकिन उसमें से सिर्फ पतला इंसान ही भार निकल सकता है जो की थी कैरिन कैरिन किसी तरह से खिड़की से निकल कर होल में आ जाती है तब ही अचानक उसे सीटी के अवाज सुनाई देती है जो की जोजी बजा रही थी लेकिन अभी थोड़ी देर पहले जोजी बुरी तरीके से घायल थी मगर अब जोजी बुरी तरीके से फिट एंड फाइन है तो कैरीन उसका पीछा करते हुए बेस्वन में आ जाती है लेकिन वहाँ पोस्ते ही जोजी गयाब हो जाती है ये जगा देखने में काफी ज़्यादा ड्रावनी लग रही थी देखकर ऐसा लग रहाता ये कोई ओपरेशन थेटर है जहां मरे हुए लोगों का पोस्तमाटम करा जाता है वहाँ पर काफी सारे मरे हुए लोगों की बोडी पार्ट्स थे जैसे कि मूवी की स्टार्टिंग में वीडियो में दिखाये गए थे थोड़ा ध्यान से देखने के बाद वो 100% शोर हो जाती है यहाँ पर लोगों के उपर एक्स्पेडिमेंट किया जाता है एकदम से उसे भार की तरफ से ड्रावनी आवाज आती है तो वो डरकर मोर्चुरी के अंदर छुब जाती है दूसी तरफ माइकल और एंड्रू ने रूम का दरवाजा खोल लिया था कैरिन को ढूंटे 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 वो तीसरे रूम में पहुँच जाते हैं जहाँ पर एक वीडियो प्ले हो रखी थी एंड्रू को कॉम्बिनेशन लोग तो मिल गया था लेकिन उसका कॉम्बिनेशन आसपास नहीं लिखा हुआ था तबी एंड्रू के दिमाग में उसके स्कूल के दोवारा सिखाई हुई बाते आ जाती है एंड्रू एक छोटे मिरर से प्रोजेक्टर की लाइट को फैन के उपर रिफ्लेक्ट करता है जिससे उन्हें कॉम्बिनेशन दिखने लग गया था तो वो जल्दी से कॉम्बिनेशन लोग को खोल लेते हैं और उन्हें चाबी मिल जाती है एंड्रू एंड्रू एंड माइकल गेट से बाहर निकल जाते हैं लेकिन मैलेनी को प्रोजेक्टर के अंदर उसी की ही वीडियो दिखाई दे रही थी जिसमें वो रूम से भार नहीं निकल पा रही थी एंड्रू एंड्रू एंड माइकल उसे काफी जादा बुलाते हैं लेकिन मैलेनी उसी कमरे के अंदर फसकर रह जाती है जैसा कि उसने प्रोजेक्टर में देखा था वो रूम से निकलने के कोशिश कर तो रही थी लेकिन वो घूम फिर कर उसी जगा पर बापिस आ रही थी जहां से वो शुरुवात कर रही थी तो वो अपना रास्ता चेंज कर लेती है तबी उसे टैलर की लाश मिलती है फांसी लगी हुई वो रोने लग जाती है तबी उसे फोन की गंटी सुनाई देती है वो भाग कर फोन को रिसीफ करती है उसे फोन से उसी की आवाज रिपीट सुनाई दे रही थी वो काफी ज़्यादा डर चुकी थी तब ही उसे याद आता है गेम की स्टार्टिंग में जब उसने कॉल रिसीफ की थी वो टाइलर को गेम छोड़कर जाने के लिए बोल रही थी तो वो बिल्कुल ऐसा ही करती है वो दोबारा टाइलर को गेम छोड़कर जाने की बोर्निंग दे रही थी अचानक उसे उसके आसपस किसी के होने का एसास हो गया था तो वो हडबढ़ाट में सीडी चटने लग जाती है अचानक उस सीडी का एक हिस्सा तूड जाता है और वो किसी नोकिली चीज पर जाकर गिर जाती है जिसकी वज़े से उसकी मोथ हो जाती है बाहर एंड्रियू और माइकल अलग अलग होकर केरिन को ढूणने में लग गए थे माइकल लगातर केरिन को आवाज लगा रहा था लेकिन केरिन एक ऐसी सुचेशन में फसी हुई थी कि ये वो माइकल का रिप्लाइ नहीं कर सकती थी एंड उसके साथ एक लाश भी थी अचानक वो लाश हिलना शुरू कर देती है तो केरिन को डर कर वहां से भाहर निकलना पड़ चाता है तब है अचानक उसे एंड्रियू मिल जाता है एंड जैसे ही वो मोर्चुरी के अंदर जाक कर देखती है वो लाश वहाँ से गायब हो गई थी वो दोनों इस बेस्मेंट से भाहर निकलना चाते थे लेकिन बेस्मेंट का दरवाजा बंद हो गया था इट्समीन यहाँ पर भी उन्हें कोई क्लू ढूड़ना होगा एंड्रू का एक्जिट मिल गया था साथ ही कैरिन को एक मैप मिल जाता है दरसल यह एक्जिट एक बड़ा टोलेट पाइप था और चावी भी इसी के अंदर थी अंदर हाट डालने के बाद उन्हें कुछ बोड़ी पार्च के साथ साथ चावी भी मिल जाती है चावी से लोग खोलने के बाद वो पाइप के अंदर चले जाते है एंड ये पाइप काफी जादा पतला था वो दोनों पाइप में रगड़ रगड़ कर चल रहे थे थोड़ा अंदर आकर पाइप के अंदर ओक्शिजन की मातरा कम हो रही थी तभी अचानक एंडरू को कोई खीच कर ले जाता है एंड केरिन हटबड़ा हट में पाइप से भाइप से भाइप निकल जाती है भाइप निकलते के साथ ही उसे मैलेनी की लास दिख जाती है जिसे दिख कर वो काफी ज़्यादा डर जाती है कैरिन के भार निकलते ही माइकल के सामने एक रूम का दरवाजा खुल जाता है लिकिन इस रूम में माइकल पहले भी आ चुका था तो उसे इस रूम से भार निकलने का रास्ता मालूम था रूम से भार निकलते ही उसे कैरिन मिल जाती है तबी उन्हें टैलर दिखाई देता है जो कि गेम को कुट करके जा रहा था और उनके सामने ही कोई उसे रूम के अंदर खीच लेता है ये सब देखकर उन्हें रिलाइज हो गया था कि ये घर एको है इट्स मीन इस घर में एक ही चीज बार-बर रिपिट होती है और कोई भी इस घर से वापिस भार नहीं जा सकता उन्हें पता है टैलर और जोसी मर चुके है लेकिन ये दोनों उन्हें बार-बर दिख पा रहे थे दरसल इस घर में जो कुछ भी हो रहा है ये सब उन्हीं लोगों ने पास्ट में किया है और जो भी साया इन्हें दिखाई दे रहा है वो इनका खुद का है माइकल और केरिन उसी सेगिंड रूम के अंदर एंटर करते हैं और उन्हें बाहर निकलने का रास्ता भी मालूम है वो दोनों जैसे ही टाइम को 11.55 पे सेट करते हैं उन्हें चाबी नहीं मिलती दरसल पहले ये 5 लोग थे इसलिए 11.55 मिनट पे टाइम सेट करने पर चाबी मिल गई थी अब ये सिर्फ दो लोग है तो जैसे ही ये 11.58 मिनट पे टाइम सेट करते हैं उन्हें चावी मिल जाती है। अब उनकी मुलाकात दोबारा जोसी से होती है। तो वो दोनों ये सोचते हैं कि वो जोसी से बाहर निकलने का रास्ता पूछ लेंगे। लेकिन जोसी वही बाती रिपीट कर रही थी जो उसने पहले घीती। कैरिन नोटिस करती है जोसी के गले में चैन थी जिसके अंदर की थी लेकिन अब वो चैन गायब है और उसके पेट से बलड भी आ रहा था। तो वो माइकल को बोलती है चावी जोसी के पेट में हैं। अब उन्हें चावी मिल जाती है। अब वो दोनों गेट खोलते हैं एंड वो उसी रेस्टरेंट में पहुँच जाते हैं जहां उन्होंने मूवी की स्टार्टिंग में लंच किया था मतलब रेस्टरेंट ही लूप का एंटरेंस और एक्जिट है अब उन्हें उनकी कार दिखाई दे जाती है एंड जैसे ही वो कार में आकर बैढ़ते हैं उनकी कार के अंदर कॉंबिनेशन लोक लग गया था एंड गेम की टाइमिंग भी शुरू हो गई थी मतलब वो गेम अभी भी चालू थी अगर ये दोनों चाबी को ढूंड लेंगे तो क्या ये दोनों गेम से भार निकल पाएंगे इसी सवाल के साथ ये मूवी खतम हो जाती है हम सब यही गैस कर सकते हैं ये गेम अब कभी भी खतम नहीं होगी एंड ये दोनों जिन्दगी बर के लिए इस गेम में फज गए है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए आगे के आने वाले वीडियोस के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब करिए मिलेंगे आप सगली वीडियो में तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद